नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं pride 200 mg tablet के बारे में। इसके फ़ायदे, नुकसान, इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिनों तक इस टैबलेट को दिया जाता है, इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पर टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ को नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, Pride 200 tablet आती है सॉल्वेट लेबोरेटरीज कंपनी की और इसमें जो सॉल्ट है वो है amisulpride tablet 200 mg और इसका जो एमआरपी होता है वो भी दिखा देता हूँ, एक सौ अड़सठ रुपये है दस गोलियों का। तो चलिए बात कर लेते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों, Pride 200 mg tablet का इस्तेमाल सीजोफ्रेनिया के इलाज को इलाज के लिए इस्तेमाल की जाती है। सीजोफ्रेनिया एक गंभीर बीमारी है, जैसे कि जो इसके लक्षण पहले जान लेते हैं। जैसे कि इसमें क्या होता है कि सोचने सोचने की शक्ति कम हो जाती है या फिर याददाश्त कमज़ोर हो जाना, कुछ भी याद न रहना। जब ये प्रॉब्लम होती है ना पेशेंट को तो बहुत क्रिटिकल कंडीशन हो जाती है पेशेंट की। जैसे कि खोए खोए रहना, किसी से बात न करना, बैठे रहना, सुस्त रहना, नींद ना आना, कमज़ोरी महसूस होना, लेटे रहना और अकेले रहने का मन होना, चिड़चिड़ापन आ जाना या फिर किसी से संबंध न रखना, डर लगना, शरीर का कांपना या फिर दिल का कांपना या फिर शरीर में उलझन होना, पूरे हाथ पाँव में हल्का दर्द रहना और अकेले रहने का मन होना, मतलब ना तो किसी से बात करना चाहता है वो पेशेंट और ना ही किसी से मिलना जुलना चाहता है और बिल्कुल अकेले रहने का मन होता है जब सीजोफ्रेनिया की प्रॉब्लम हो जाती है। तो सीजोफ्रेनिया बहुत ही गंभीर बीमारी है दोस्तों और इस टैबलेट का इस्तेमाल उसके इलाज के लिए किया जाता है और बिना डॉक्टर के प्रिस्क्राइब किए बिना ये टैबलेट नहीं मिलती है और डॉक्टर ही चेक करके पेशेंट को फिर ही इस टैबलेट को प्रिस्क्राइब करते हैं। और इसकी जो डोज़ होती है वो सुबह शाम या फिर तीन टाइम भी बता सकते हैं या फिर एक टाइम भी बता सकते हैं। जैसी पेशेंट की कंडीशन होती है वैसे ही चेक करके इस टैबलेट की डोज़ को बताया जाता है। इसके जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं, नुकसान होते हैं, इसको लेने से अगर पेशेंट का मुंह सूखता है, चक्कर आते हैं या फिर सांस फूलने में दिक्कत, सांस लेने में दिक्कत होती है, सांस फूलने लगती है, शरीर में खुजली होने होने लगती है या फिर धुंधला दिखता है, कब्ज़ रहती है, दस्त दस्त लगने लगते हैं या फिर नींद नहीं आती है इसको लेने से, या फिर स्तन में वृद्धि होने लगती है, ऐसी कोई भी प्रॉब्लम लगती है अगर पेशेंट को इस टैबलेट को देने से तो इसे बंद करके डॉक्टर को ज़रूर बताना चाहिए।
इस टैबलेट की अगर बात करें इसके कितने दिन इसको लिया जाता है, तो दोस्तों इसको लगातार देने को बताया जा सकता है तीन महीने, चार महीने, छः महीने, या फिर हो सकता है साल भर भी बताया जा सकता है, या फिर हो सकता है कि दस दिन के लिए ही बताए, या फिर पाँच दिन के लिए ही बताया जा सकता है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जितना मैंने बताया उतने दिन ही दी जाती है। तो क्योंकि हर पेशेंट की कंडीशन जो अलग अलग होती है, उसको कितनी प्रॉब्लम है वो डॉक्टर ही चेक करके बताएंगे कि कितने दिन चलनी है ये दवाई, ठीक है। साथ में और भी बहुत सारी दवाइयाँ दी जाती हैं, तो डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी होता है, ठीक है। तो जो जो डॉक्टर होते हैं, न्यूरोलॉजिस्ट होते हैं या फिर साइकियाट्रिस्ट होते हैं, उनके पास ही इस चीज़ का इलाज होता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। धन्यवाद।